Hello student, good morning. आपका स्वागत है आपके ही चैनल Shipra Mishra पर। जैसा कि हम लोग exercise 9.3 question number first देख चुके हैं, तो आज हम लोग question number 2 को देखेंगे क्या है। तो आइए हम लोग question number 2 को पढ़ते हैं। In a triangle A B C, ये ए ट्रायंगल है A B C, E is mid point of median AD. E जो है वो मिड पॉइंट है, किस पर? ये जो एडी है वो मीडियन है लाइन बीसी पर, ठीक है। मीडियन का मीन्स क्या होता है, जैसे ये ए ट्रायंगल है, ठीक, और ये ए बी सी हम लोग इसका नाम दे देते हैं। तो ये जो एडी है मीन्स अगर हम लोग ये मीडियन इसके ऊपर डाल देते हैं लाइन बीसी पर, ठीक है, एडी मीडियन हो गया और ये ट्रायंगल है, तो हम यहाँ पे बोल सकते हैं triangle A B D equal हो जाएगा किसके, ट्रायंगल ए सी डी के। यहाँ पे मीन्स ये वाला जो ट्रायंगल है ये इसके इक्वल हो जाएगा, इस वाले ट्रायंगल के इक्वल हो जाएगा। कब इक्वल होगा, जब ये मीडियन एडी जो है वो मीडियन रहेगा तब। अब यहाँ पे देखो, so that area of triangle BED, यहाँ पे शो करना है area of triangle BED means ये वाला जो पार्ट है, ठीक है, ये किसके इक्वल है, one by four area of triangle A B C, means इस पूरे के इक्वल करना है वन बाई फोर। अब देखो बी ई डी ये ट्रायंगल हुआ, ये किसके इक्वल होगा, one by four area of triangle A B C के, राइट। अब यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, पहले तो हम लोग स्टेटमेंट लिखेंगे, क्या ये जो ए डी है वो एक मीडियन है, तब ये वाला ट्रायंगल इस वाले ट्रायंगल के इक्वल हो जाएगा, ठीक। अब हम लोग को ये वाला ट्रायंगल निकालना है, तो जब हम लोग इस वाले ट्रायंगल को निकालेंगे, और पहले सुनो ये वाला triangle A B D triangle A C D की इक्वल हो जाएगा। अब यहाँ ट्रायंगल ए बी डी बनेगा कैसे, जब हम लोग triangle A B E plus triangle B E D दोनों को ऐड करेंगे तभी ये इक्वल होगा किसके, ट्रायंगल ए बी डी के। ठीक वैसे इधर भी होगा। तो यहाँ पर हम लोग ये सब लिखेंगे, उसके बाद क्या करेंगे, फर्स्ट और सेकेंड इक्वेशन को ऐड करेंगे, है ना। तो यहाँ पे जब हम लोग फर्स्ट और सेकेंड इक्वेशन को देखेंगे उसके बाद वहां से ये प्रूफ हो जाएगा, ये वाला ट्रायंगल बी ई डी किसके इक्वल हो जाएगा, one by four area of triangle A B C के, राइट। अब हम लोग यहाँ पे लिखेंगे क्या, जो जो स्टेटमेंट यहाँ पे है, तो पहले हम लोग लिखेंगे area of triangle A B D, area of triangle A B D equal to area of triangle A C D, इसके ए सी डी के, ठीक। अब ये किसके इक्वल हो जाएगा, one by two area of triangle A B C के, मीन्स ये पूरे one by two area of triangle A B C के इक्वल हो जाएगा। इतना आपको समझ में आया। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे क्यों ऐसा हुआ कि ए डी जो है, A D is a median, right. A D जो है मीडियन है, इसलिए हम लोग बोल सकते हैं ये वाला ट्रायंगल इस वाले ट्रायंगल के इक्वल हो जाएगा और ये इक्वल हो जाएगा one by two area of triangle A B C के, राइट। इतना क्लियर हुआ आप लोगों का। तो देखो यहाँ पे हम लोग करेंगे क्या, area of triangle A B D, area of triangle A B D किसके इक्वल हो जाएगा, one by two area of triangle A B C के। ये आपका फर्स्ट इक्वेशन हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग लिखेंगे triangle A B D, triangle A B D और ई जो है वो मिड पॉइंट है कि किस लाइन पर, ए डी लाइन पर, और बी ई, ठीक है, will be median of triangle A B C. अब यहाँ पे ये लाइन हम लोग लिखेंगे E is a mid point, E is a mid point किस लाइन पर है, ऑफ ए डी। यहाँ पे देखो ई जो है वो मिड पॉइंट है, किस लाइन पर, ए डी लाइन पर, राइट। इतना क्लियर हुआ। अब आगे चलें। अब यहाँ पे हम लोग लिखेंगे then B E will be a median, a median of triangle A B D, right. अब यहां से देखो area of triangle A B E, A B E means ये वाला जो पार्ट ओपन है, जैसे यहाँ पे हम लोग ऐसे से बनाए हैं तो ये वाला जो ओपन है वो किसके इक्वल हो जाएगा, one by two area of triangle A B D. A B D में से जब इस वाले को निकाला जाता है कितना आएगा, यही वाला बचेगा, तो ए बी ई मीन्स ये वाला पार्ट किसके इक्वल हो जाएगा, one by two area of triangle A B D के। तो ये आपका सेकेंड इक्वेशन हो जाएगा। अब फर्स्ट वाले में और सेकेंड वाले में हम लोग देख रहे हैं क्या कॉमन लग रहा है, triangle area of triangle A B D यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है, तो यहाँ पे वन बाई टू नहीं है बट यहाँ पर है। तो हम लोग अब यहाँ पे क्या करेंगे, from, from equation first and second we get area of triangle B E D, area of triangle B E D equal हो जाएगा किसके, one by two area of triangle A B D के, राइट। यहाँ पे ये हो गया। अब यहाँ पे देखो बी ई डी ये वाला चाहिए था, B D equal to one by two area of triangle A B D. अब यहाँ पे देखो ये जो ए बी डी है, ये वाला जो ए यहाँ पे क्या है ए बी डी है, तो area of triangle A B D किसके इक्वल है, one by two area of triangle A B C के। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे बाय यूजिंग, यहाँ पे हम लोग लिखेंगे by, by using first equation, first equation को यूज करते हुए हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं area of triangle B E D equal to one by two. अब यहाँ पे देखो फर्स्ट इक्वेशन में क्या बोला है, ये वाला area of triangle A B D, यहाँ पे वन बाई टू हम लोग वैसे लिखेंगे, फिर area of triangle A B D के प्लेस पर क्या लिखा है वन बाई टू, तो यहाँ पे ब्रैकेट बनाएंगे वन बाई टू लिखेंगे। Area of triangle A B C है तो ए बी सी यहाँ पे हम लोग लिख देंगे, ब्रैकेट को क्लोज कर लेंगे, राइट। अब यहाँ पे देखो आएगा क्या, area of triangle B E D equal to one by two into one by four, बाहर कर लेंगे तो one, one by two into one by two तो वन बाई फोर आएगा, तो यहाँ पे one by four area of triangle A B C. तो हम लोग को प्रूफ क्या करना था, यही area of triangle B E D equal to one by four area of triangle A B C. तो ये देखो कितने आसानी से प्रूफ हो गया। कोई कंफ्यूजन हो आप लोगों को तो बताइएगा।
वैसे बहुत इजी है, बस इसमें करना क्या है, कुछ नहीं। आप लोग अगर एक बार अच्छे से वीडियो को देखे होंगे तो सारी बातें इसमें क्लियर हो। बस यहाँ पे एक बात सोचना है, जब भी मान लो कोई ट्रायंगल है, ठीक है, उस पे जब मीडियन पड़ता है तो दो ट्रायंगल इक्वल हो, वहां पे दो ट्रायंगल बनता है। जब वो दोनों ट्रायंगल जब मीडियन रहता है तो वो दोनों ट्रायंगल आपस में इक्वल हो जाएंगे। यहाँ पे जैसे ये समझाया गया है तो यहाँ पे दोनों ट्रायंगल इक्वल हो गया, ठीक ऐसे यहाँ पर भी है तो ए बी डी इक्वल हो गया था किसके, ए सी डी के। तो अब यहाँ पे ई जो है वो मिड पॉइंट है और ये वाला ई डी जो है वो मीडियन था फर्स्ट वाले में। फर्स्ट वाला क्वेश्चन जो था कुछ ऐसे ही था, और exercise 9.2 का जो भी क्वेश्चन है वो उसमें भी दो क्वेश्चन शायद मीडियन का ही है, है ना। तो आप लोगों को ये सब अच्छे से समझ में आ गया होगा। कहीं आपको प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट करके बता सकते हैं कि यहाँ पे प्रॉब्लम है, ठीक है। Thank you guys, bye bye. अगर आप अभी तक हमारे चैनल पर नए हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, bye bye.